जिस परिवार और पार्टी ने देश पर इमरजेंसी थोपी, वो दुनिया को ज्ञान देने चले कि संविधान कौन खत्म करेगा। जिस परिवार और जिस पार्टी ने बासठ बार बाबा साहब अंबेडकर के दिए संविधान में संशोधन किए, क्या वो दुनिया को नसीहत देंगे कौन बदलाव लाएगा? ये वही कांग्रेस पार्टी है जो 2014 में कहती थी कि नरेंद्र मोदी जी आएंगे तो मुसलमानों के खिलाफ हो जाएंगे। आज 10 वर्षों के बाद मैं पूछता हूं, क्या सबका साथ सबका विकास इसी मूल मंत्र के साथ मोदी जी ने काम नहीं किया? जो हिंदू को मिला वो मुसलमान, सिख, ईसाई, बौद्ध, जैन, पारसी सबको मिला, किसी में कोई भेदभाव नहीं किया। ये कांग्रेस की आज तक की राजनीति ही बांटो और राज करो की थी, कभी संप्रदाय, कभी जाति, कभी क्षेत्र के नाम पर। ये तो टुकड़े टुकड़े गैंग के सदस्य हैं राहुल गांधी जी और इनकी टीम। कोई टुकड़े टुकड़े गैंग को इन्होंने अपनी पार्टी में शामिल करवा लिया। अब देश के टुकड़े टुकड़े करने की सोचते हैं। ये लोग कहते हैं परमाणु हथियारों को समाप्त कर दिया जाए भारत में, यानी कि हिंदुस्तान को कमजोर करने की पूरी ताकत जो विदेशी ताकतें लगा रही थी उससे ज्यादा कांग्रेस पार्टी लगा रही है। यह आज देश की स्थिति है। मैं इतना ही कहूंगा, चुनाव विचारधारा पर होता है, मुद्दों पर होता है, व्यक्तिगत टिप्पणियों के बजाय जो देश के लिए बड़ा मुद्दा है कि विकसित भारत बनाने का जो मोदी जी ने संकल्प लिया है उसके लिए हमें 400 पार करना है। भारतीय जनता पार्टी 400 पार की लड़ाई लड़ रही है, कांग्रेस पार्टी 40 पार की लड़ाई लड़ रही है।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। इसी तरह के और भी अपडेट्स के लिए फॉलो करें हमारा इंस्टाग्राम पेज himachal dot Kesari.